हेलो एवरीवन, आज हम चावल की बिल्कुल नई रेसिपी देखेंगे। ना तो ये पुलाव है, ना ये बिरयानी है। नमस्ते दोस्तों, चावल तो हर घर में बनता है, पर रोज जो चावल बनते हैं उसमें कुछ नया मिल जाए तो बहुत ही अच्छा लगता है। घर पर रखी हुई सामग्री से छोटे बच्चों से लेकर बड़ों तक पसंद आए ऐसी रेसिपी बनाएंगे और बिना तानजान वाली है तो हर किसी को बनाना बेहद ही पसंद आएगा। तो देख लेते हैं हमारी ये रेसिपी और इसकी सामग्री, तो वीडियो बिल्कुल भी स्किप ना करिएगा। यहाँ पर हमने एक बर्तन में पानी गर्म करने के लिए रख दिया, उसमें स्वाद अनुसार नमक, वन फोर टीस्पून के जितना घी डाल दिया है और पाँच से दस मिनट भिगे हुए रोज वाले जो चावल हम खाते हैं ना, वो इसमें उबालने के लिए रख देंगे। यहाँ पर ये चावल सिर्फ पाँच से सात मिनट में पक जाएंगे और अस्सी परसेंट तक ही हम ये चावल को कुक करके उसका पानी निकाल देंगे, तो हमारे खुले खुले चावल रेडी हो जाएंगे। एक पैन में हमने दो चम्मच घी ले लिया है, एक तेज पत्ता, दो लौंग, दो काले मिर्च और दो साबुत हरे इलायची, आधा चम्मच जीरा, पाँच से छः कड़ी पत्ता को बारीक कट करके लिया है और आधा कप के जितना हमने बारीक कटा हुआ प्याज ले लिया है। स्वाद अनुसार नमक ले लेंगे। इसे धीमी आंच पर भून लेंगे। प्याज को हमें सुनहरी नहीं करना है तो इसे हम ढक कर थोड़ी देर तक सॉफ्ट होने देंगे। इससे हमारे प्याज का कलर चेंज नहीं होगा। दो चम्मच के जितना ऑरेंज गाजर को बारीक कट करके हमने लिया है। तीन से चार चम्मच के जितना बारीक कटा हुआ शिमला मिर्च, एक चम्मच पावभाजी मसाला, एक चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर भी इसमें डाल देंगे। एक चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च भी ले लेंगे। आधा चम्मच हल्दी पाउडर ले लेंगे हम। अब सारी सामग्री को बहुत ही अच्छे से पहले मिक्स कर लेंगे। एक चम्मच धनिया पाउडर भी ले लेंगे। अब यहाँ पर एक कटोरी भर के हमने तोतापुरी कैरी को कद्दूकस करके लिया है। आपके पास देसी कैरी हो तो आप आधा कप ही ले, क्योंकि वो ज़्यादा खट्टी होती है। और दो से तीन चम्मच के जितना भिगे हुए मूंगफली के दाने और पहले से हमने जो चावल को उबाल कर रखे उसे भी हम इसमें ऐड कर देंगे। बहुत ही हल्के हाथों से इसको मिक्स कर लेंगे। तो रोज़ के जो चावल बनते हैं उसमें कुछ नयापन भी आ गया और जो अभी आम की सीज़न है तो आम का मज़ा तो हमें लेना ही चाहिए। तो अमिया वाले ये चावल तैयार है। तो हम यहाँ पर गोल कट किए हुए ककड़ी और लाल चटनी के साथ इसे सर्व कर देंगे। आप चाहे तो इसको रायते के साथ भी परोस सकते हो। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब, बाजू में दिख रही बेल आइकन को भी ऑल प्रेस कर दीजिए ताकि आने वाले नए वीडियो के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए।